आप खाना खा रहे हैं, मतलब जो भी आपकी भूख है, जितनी भी भूख है, उसका सिर्फ 50% खाना खाईए, 25% पानी यानि लिक्विड होगा और 25% खाली छोड़ दीजे, क्योंकि गैसेस के मुवमेंट के लिए भी थोड़ी सी जगा चाहिए होगी, जब आप 50% खाना और easy योग आसनों का अभ्यास, जिनकी मदद से अगर आपको constipation की समस्या है, कब्ज की समस्या है, तो उससे निजात मिलेगी, उससे छुटकारा मिलेगा, और साथी constipation की समस्या अगर आपको है, तो आपकी diet, आपका खान पान भी बहुत बड़ा रोल अदा करता है, खान benefits क्या है, इनको करते वक्त क्या सावधानिया बरतनी है, साथ ही अगर कोई beginner है, शुरुवात कर रहा है योग में, तो कुछ modifications भी आपको बताऊंगी, तो आपको करना क्या है, कि वीडियो को अंत तक देखना है, हर एक steps को अच्छी तरीके से समझना है, चैनल में नए आए ह तो आप सभी से request है, कि चैनल को जरूर subscribe कर दीजेगा, और इस परिवार का अटूट हिस्सा बन जाएगा, अगर आप नीचे घंटी का निशान दबा देते हैं तो मेरी next वीडियो में कभी भी upload करूंगी, उसका notification आपके mobile या laptop में आसानी से मिल जाएगा, और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे, नमशकार दोस्तों मैं शहीदा, आप सभी का स्वागत करती हूँ, आपके अपने YouTube चैनल योगा विद शहीदा में, दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आप जान लेते हैं, अगर इन आसनों का अभ्यास आप निरंतर करते हैं, तो इसके क्या ला लिया है, वो अच्छी तरीके से पचेगा, और जो भी मल है, उसको शरीर से बाहर निकालने में मदद मिलेगी, टॉक्सिंस को शरीर से बाहर निकालने में मदद मिलेगी, पूरी abdominal muscles आपकी मजबूत होंगी, यानि पेट के आसपास मांसपेशिया मजबूत होंगी, और जित अगर diabetes की समस्या है तो आपके pancreas का function जो है, वो भी improve होगा, और benefits यहीं पर खतम नहीं हुए, पूरी hip joints के around, जो है, blood flow इंप्रूव होगा, जिससे की flexibility इंप्रूव होगी, जिन लोगों को frequent lower back का pain होता है, क्योंकि office में बहुत देर तक एक ही posture में बैटे हुए, थोड़ा pressure लगता है, lower back का pain जो है, वो भी इसमें बहुत ही जादा मददगार होगी, साथ ही कमर के आसपास की जो चरबी है, वो दूर होगी, पूरे पैरों में आप देखेंगे, गजब की मजबूती आजाएगी, घुटनों में दर्द की समस्या, एंकल में दर्द की समस्या, यह तो मैंने बताया कि अगर इनका अभ्यास आप करते रहते हैं, तो घुटनों में दर्द और एंकल में दर्द की समस्या नहीं होगी, वो तब जब आपको अलरड़ी ऐसी कोई समस्या नहीं है, और अगर आपको अलरड़ी समस्या है, तो घबराये नहीं, इन पॉस्टर्स को आपको अगर आपको रिसेंटली कोई अब्डॉमिनल सर्जिरी हुई है, तो भी इन पॉस्टर्स का अभ्यास ना करें, जब आप थोड़े रिकवर हो जाएं उन सर्जरी ते तब आसनों का अभ्यास करें, चुकि इसका इफेक्ट डिरेक्ली आपके अब्डॉमिनल रिजन पर पढ़ रहा है, तो जब आप लेडी स्पीरेट के दोरान हों, तब इसका अभ्यास करना कम्प्लीटली अवाइड करें, या पैरों में किसी तरीके की चोट लगी है, तो भी इन पॉस्टर्स को करना, आपको अवाइड करना है कम्प्लीटली, सबसे पहले जी सासन का हम अभ्यास करेंगे, इसका नाम है मलासन, मलासन का अभ्यास करने के लिए आपको क्या करना है, सिंप्ली स्क्वाटिंग पोजिशन पर बैट जाना है, और इसको बहुत से लोग एशियन स्क्वाट्स के नाम से भी जानते हैं, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, तो आराम हैं कि बहुत से लोगों को हिपस में बहुत जादा स्टीफनेस होगी या घुटनों में दर्ध होगी या बुजुर्ग होगे जो फ्रिक्वेंटली मैट पर ऐसे नहीं बैठते के सामने यासे जोड लेना है ठीक है अगर ये ना कर पाएं तो कोई बात नहीं दोनों शोल्डर को अंदर कीजे घुटनों को बाहर की तरफ करिए और दोनों हाथों को आप चाहें तो मैट पर रख लेए क्योंकि ऑब्जेक्टिव तो इसमें ये है कि आप डीप स्क्वाटि इंप्रूब होता है और वहाँ पर प्रेशर बनने के कारण आप आसानी से मल को त्याग करते हैं आपने देखा होगा हमारे मोस्ट आफ इंडियन जो टॉइलेट्स हुआ करते थे मैं थे इसलिए लगा रहें क्योंकि आप मोस्ट आफ लोग वेस्टन टॉइलेट इस्तमाल करते हैं कुछ लोगों की तो हैल्थ करडिशन होती लेकिन कुछ लोग ऐसे ही वेस्टन टॉइलेट का इस्तमाल करते हैं तो अगर आप चाहते हैं कि आपको आपको एस को से अधाने करें क्योंकि बैठने की जब भी बच्चे जो हैं मा के गर्व में होते हैं पेट में होते हैं तो उनके बैठने की पोजीशन ही हम सभी जब पैदा हुए थे मा के पेट में थे तो हमारी बैठने की पोजीशन ही कुछ इस तरीके की थी तो ये हमें प्रकृती ने इस तरीके से डिजाइन किया है इसलिए इसके साथ छेड़ चाड़ना करें और कोशिश करें कि अगर आप मलासन में नहीं बैट पा रहे हैं तो अपने पैरों को तयार करें एंकल को मजबूत बनाएं घुटनों को मजबूत बनाएं और इस तरीके से इस पोजीशन में कम से कम मिनीमम मिनीमम आपको एक मिनट बैटना है और अगर पांच मिनट तक बैट सकते हैं तो बैठें इस अभ्यास को सुबह जैसे ही आप उठे वैसे ही इस पॉस्चर में अहसास हो रहा है और आप आराम से अपने मल को त्याग कर सकते हैं और अगर पॉटी नहीं भी आ रही है तो आप कोशिश करें अपने शरीर को ऐसे ट्रेन करें कि आपको हर रोज सुबह पॉटी आ जाए इसके लिए हमें ट्रेनिंग देनी होगी अपने आपको जैसे कि हम गहर में नए पपी लाते है ना तो कैसे उसको ट्रेन करने के लिए कुछ ना कुछ चीज़ें देते हैं तो ट्रेन हो जाते हैं ऐसे ही हमारा शरीर है कि इसको आप जिस साचे में ढालना चाहें वो साचे में ढखल जाएगा तो आपको सुबह इस तरीके से बैठ जाना और थोड़े दिन बाद आपकी आदा तैसी हो जाएगी कि आपका प्रेशर बनने लगा है, तो ये हो गया मलासन का अभ्यास, अब देखिए, बहुत से लोगों के लिए बड़ा चैलेंजिंग होगा कि आप इस तरीके से मलासन में आसानी से बैठ जाएगे, तो हम क्या करेंगे, मेरे पास इस तरीके के एक योगा ब्लॉक है, अगर आपके पास ऐसी योगा ब्लॉक नहीं है, तो आपके आज पास इटे होंगी, जिससे घर बनाते हैं ब्रीक्स, वो होंगी, आप वो अरेंज कर लें, तीन, चार, पांच, जितनी आपकी फ्लेक्सिबिलिटी हो, अभी आ जादा है या बिगनर है, तो आपको करना क्या है, कि आपने इस तरीके से योगा ब्लॉक को रखा एक दूसरे के ऊपर, इस तरीके से, ठीक है न, और फिर उसके बाद, आप क्या करेंगे, कि ऐसे आप इन योगा ब्लॉक के ऊपर बैच जाएंगे, ठीक है, देखिए, साइ अंदर करके रखना है, ताकि आपका जो पेट है ये पेट आगे की तरफ हो, और आपकी स्पाइनल कॉर्ड जो है, वो सीधी हो, पीछे देखिए मेरी स्पाइनल कॉर्ड कैसे सीधी है, और पूरी बाडी का वेट दोनों पैरों पर equally distributed है इस तरीके से, तो कुछ दिनों का अभ्यास इस तरीके से करिए, देखिए कुछी दिनों में आपके hip joints कैसे open होने लगते हैं, और पैरों में भी मजबूती आने लगेगी इस तरीके से, इसकी height बढ़ाना चाहते हैं, तो कोई छोटी table इस्तमाल कर लीजिए, और ऐसे, चलिए सीखते हैं दूसरे posture का अभ्या चुकि आप मलासन आसानी से सीख गए हैं, तो इस posture का अभ्यास करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, अब हम अभ्यास कर रहे हैं वायू निसकासन का, तो इसके अभ्यास करने के लिए वापस से हमने back जाना है मलासन की position पे, इस तरीके से, वही सारे steps को करते हु अब क्या करेंगे कि आपके दोनों हाथ की हथेलियों को पैर के पंजे, यानि हाथ की जो उंगलिया है इसको लेटर की तरह जैसे envelope में डालते हैं उस तरीके से, ऐसे हमने फसा लिया, इस तरीके से, आपके घुटने बाहर हैं और shoulder अंदर की तरफ है, सामने देख रहे हैं, सांस लेते हुए धीरे धीरे अपने hips को अप करेंगे और घुटनों को जितना हो सके उतना सीधा करेंगे जिससे थाई से आपके पेट पर दबाओ पड़ रहा हैं इस चीज़ का ध्यान दे, और फिर उसके बाद सांस छोड़ते हुए वापस से आपने बैट जाना है मलासन इसका अभ्यास minimum एक मिनट कर ले और वैसे तो देखें तो 10 से 15 बार जितना आपकी strength हो अच्छी वैसी कर ले सांस लेते हुए hip up और सांस छोड़ते हुए hip down इस तरीके से सांस लेते हुए hip up तो इसका अभ्यास आपको कब्स में तो रहात देगा ही सांथी पेट पर जिनके बहुत जल्दी जल्दी gas बन जाती है ना उनकों में भी बहुत जादा मदद करेगा और देखें कितना अच्छा thighs और घुटनों की आसपास की muscles में आपके आप एक fire feel कर रहे होंगे जो की मदद करेगा वहां की muscles को मानसपेशियों को मजबूत बनाने में इस तरीके से अब बहुत से लोग इस तरीके से पैर को फसा के करने अभ्यास करने में असमर्थ होंगे तो आप simply mat पर अपने हाथ को ऐसे रख दीजिए ताकि hips को आप पुश कर सकें ऐसे यह हो गया second variation hips को up किया खुटनों को पूरना सीधा कर पाएं तो इस तरीके से हलका सा टेढ़ा कर लें और फिर ऐसे drop करें सास ले floor को push करें hip को up करें और सास छोड़ें ऐसा इतना अभ्यास अगर आप करने लगे न तो पैर में तो कुछी दिनों में मजबूत ही आ जाएगी और खाना भी बहुत अच्छी तरीके से पचेगा और आप अपने खाने को enjoy करेंगे guilt free होके अब सासन में मैंने आपको variation बताया था blocks की मदद से तो आपको simply अपने blocks को ऐसे अपने hips के नीचे रख लेना है अराम से बैठ जाना है हाथ को आगे रखना है यह भुजुर्ग भी आसानी से कर सकते हैं घुटनों में दर्ध हो जिनको वह भी आसानी से कर सकते हैं और सास लिया hip up सास छोड़ा वापस से बैठ गई सास लिया hip up और सास छोड़ा वापस से बैठ गई देखा कितना आसान है floor को बस push करना है और फिर वापस से ऐसे बैठ जाना तो इसका अभियास अगर आप एक मिनट ना कर पाएं तो शुरू-शुरू में 10 सेकेंड कर लें फिर थोड़ा टाइम बढ़ाएं एक मिनट का अभियास हो गया एकदम से एक मिनट का अभियास कर पाना थोड़ा मुश्किल होगा तो इन पॉस्चर का अगर आप अभियास करते रहते हैं तो आपकी थाइस के राउंड हिप्स के राउंड जो एक्स्ट्रा फैट ही कट्टा होती उन इसरा पॉस्चर कर रहे हैं यह तो बड़ा ही आसान दोनों पैरों को आराम से ऐसे आपने एक एक करके घुटनों से मोड लिया दोनों घुटनों के बीच में आपने कंधों जितना फासला रखा दोनों हाथों को बाड़ी के पीछे रखिए ऐसे जुकी हुई ना हो आपकी स्पाइनल कॉड ध्यान रखिएगा यह बहुत ऐसे पीछे हो गए हैं यह ध्यान रखिएगा नाइसली आप आराम से ऐसे सीधे बैठे हैं थोड़ा सा पीछे की तरफ जुक जाना है कलाईयों को बाड़ी की तरफ रखिएगा उंगलियों को पीछे रखिएगा ऐसे मत द्रॉप कर दिया फ्लोर की तरफ ऐसे और चहरे को घुमा दिया दोनों घुटनों को लेफ्ट साइड ड्रॉप किया है तो चहरे को राइट साइड ऐसे घुमा दिया ऐसे है ना इस तरीके से सास लिया फिर से अब दोनों घुटनों को मैं ड्रॉप कर रही हूं राइट सा चेहरे को लेफ्ट कंधे की तरफ ऐसे ड्रॉप कर दिया, फिर से देखिए, ड्रॉप कीजिए, सामने देखिए, ड्रॉप कीजिए, फिर चेंज कर दीजिए, तो चेहरे को भी घुमाएंगे, तो एक्स्ट्रा आपको बेनेफिट अपर बॉड़ी के भी मिल जाएंगे, पाइड ड्रॉप कर दिया, लेफ्ट देखा, सास लिया, सास चोड़ा, अब ही साब भ्यास में आपको क्या करना है, कि आपकी नाभी पर आपको धियान रखना है, नाभी कैसे एक, दूसरी साइड जब पैर ड्रॉप करें तो कैसे मूव हो रहे हैं, ये भी आप महसूस करे तो यह सारे चीजे में आपको छोटी छोटी इसलिए बता रही हूं ताकि आप अपने प्रैक्टिस को और भी जादा अवेर होके अभ्यास करें सास लिया सास छोड़ा सास लिया सास छोड़ा अगर आप पूरे घुटने को ड्रॉप नहीं कर पा रहे हैं तो जितना हो सके उत पीछे की तरफ खीचे और फिर से अभ्यास में लग जाईए तो इसका अभ्यास तो आप कभी भी कर सकते हैं ऐसे इस तरीके से इसका अभ्यास भी आपको एक मिनट करना है घुटना ड्रॉप करें तो सास छोड़ दें सेंटर आए तो सास ले ले फिर घुटना ड्रॉप कर अगर आप इनका अभियास करते तो आपको बहुत ही जादा लाब मिलेगा और सुबह सुबह आपको वो ट्रेनिंग भी देनी है ना याद है ना आपको मैंने बताया था आपकी बॉड़ी को आप ट्रेन भी कर पाएंगे इस तरीके से अब दोनों पैरों को खोल लें और फिर रेस्ट करें आप जो वादा किया था उस वादे को निभाने का वकत आ गया है अब मैं आपको देने वाली हूँ कुछ बोनस टिप्स जिसको अपनी लाइफ स्टाइल में आप अगर अडॉप्ट करते हैं तो ये लाइफ स्टाइल चींज़ आपको आपकी लाइफ में करने दूसरी चीज आपको आपकी नीद का विशेश ध्यान रखना है बहुत से लोगों की नीद जो है आजकल बड़ी गड़बड हो गई है क्योंकि डिस्ट्रेक्शन इतना है चाहे मोबाइल, लैप्टॉप, टीबी हमार पास आजकल एंटेटेंडमेंट के बहुत साधन हो गया है तो मिनिमम से मिनिमम साथ से आठ घंटे की नीद आपको इंश्योर करनी है कि नीद अच्छी आए और नीद अच्छी नहीं आ रही है तो योगा भ्यास करेंगे तो आपकी नीद और आटमेटिकली अच्छी आने लगेगी तीसरा जो आपको काम करना है जो भी आप खान खाना खा रहे हैं बहुत ओवरीटिंग ना करें मतलब बहुत पेट भर के खाना ना खा लें उसमें क्या करें कि जो भी आप खाना खा रहे हैं मतलब जो भी आपकी भूख है जितनी भी भूख है उसका सिर्फ 50 प्रतिशत खाना खाईए 25 प्रतिशत पानी यानि होगा otherwise खाना खाते ही आपको बहुत laziness महसूस होगा फिर आप जाके सो जाएंगे और फिर उसके बाद आपका जो खाना है वो पड़े-पड़े सडने लगेगा और आगे रोटी खा रहा है उसमें चोकर ना मिल ना निकालें तो इस तरीके के खाने से आपके metabolism improve होता है और जो पॉटी है जो स्टूल है जो मल है उसको भी आपकी इंटेस्टाइन से move होने में बहुत आसानी होती है हाँ एक चीज का आपको विशेश धियान रखना होगा कि किसी भी चीज की अती हमेशा हानी कारक होती है तो अगर आपको fiber खाने के लिए कह दिया जैसे कि सलाद हो गई सबजी हो गई यह सब चीजे बहुत एक्स्ट्रा ना खाले क्यों क्योंकि fiber को भी digest करने में जब हमारे पेट को बहुत मशक्कत करनी पड़ती उसकी वज़़े से भी gas bloating और indigestion की समस्या हो जाती है एक चीज का और ध्यान रखना होगा कि हम अपने काम में इतने जादा बिजी हो जाते हैं कि हम पानी पीना भूल जाते हैं लेकिन आजकल आप यह भी देख रहे होंगे कि शोशल मीडिया में काफी चीजें फैली हुई है कि ड्रिंक लॉट्स ओफ वाटर जब भी आपको प्यास लगे भर पेट पानी पीजिए थोड़ा थोड़ा पानी मत पीजिए लेकिन ऐसा भी नहीं कि पानी पीना ही छोड़ दें तो दोनों चीजों को आपको ध्यान में देश और आप मेरी निग्रानी में रहके योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी आनलाईन योगा क्लासिस में इन online yoga classes को zoom के माध्यम से conduct किया जाता है ताकि देश और दुनिया के किसी भी कोने में रह रहे हों आप आसानी से अपके घर के comfort zone में रहकर इन classes को join कर सके इन classes को कोई भी join कर सकता है अगर आप beginner है, already yoga का practice करते हैं या कि फिर आपको कोई lifestyle disorder disease है इन online yoga classes में students मेरी निगरानी में रहके योग का अभ्यास करते हैं और कि वो क्या-क्या सीखते हैं अलग-अलग तरीके के आसन, प्रानाया, meditation, अपने शरीर की cleansing कैसे करनी है योगी cleansing की technique साथ ही lifestyle को वहतर बनाने वाली कुछ tips और साथ ही diet के बारे में भी guide किया जाता है इन online yoga classes को join करने के बाद मेरे students की health में बहुत ही जादा tremendous changes देखने के लिए मिले हैं और वो health condition चाहे कैसी भी हो जैसे की आपकी lifestyle disorder diseases जैसे की diabetes, thyroid, hypertension, high blood pressure, depression की समस्या, anxiety की समस्या, periods मिस हो जाते हैं PCOD की समस्या conceive नहीं कर पाते, रात में नीद आने की समस्या, weight बढ़ाना है या घटाना है ऐसी बहुत सी समस्याओं में उनको फायदा भी मिला है और आज वो निरंतर yoga अभ्यास करने में सफल भी हैं और सक्षम भी हैं अगर आप इन online yoga classes को zoom के माध्यम से नहीं join कर पाते हैं, कोई बात नहीं मैंने कुछ courses इस तरीके से design किये हैं, जिसको आप अपने घर पे रहेके, अपने comfort zone में इन videos को play करके आसानी से हर दिन yoga का अभ्यास कर सकते हैं, और कितनी बार भी अभ्यास कर सकते हैं, कहीं भी अभ्यास कर सकते हैं ये courses को जब मैंने design किया तो इस चीज का विशेश ध्यान रखा कि अगर कोई beginners भी इसका अभ्यास कर रहा है शुरुआत की है आपने yoga अभ्यास करने की, तो वो लोग भी आसानी से इसका अभ्यास कर सकते हैं step by step हर एक तरीके के आसन, प्रानयाम और meditation को मैंने guide किया है इन सारी videos में आपको करना क्या है? इसके बारे में और अग अधिक जानकारी चाहते हैं तो नीचे आपको यहाँ पर मेरी website मिल जाएगी www.yogaviddshahida.com अगर आप website नहीं विजिट कर पा रहे हैं, तो यहाँ पर मैंने यह WhatsApp नमबर शेर किया हुआ है इस WhatsApp नमबर पर आपको सिर्फ एक WhatsApp करना है ताकि क्लास के बारे में आपको मेरी टीम के द्वारा सारी की सारी डिटेल भेज दी जाए तो मैं तो बहुत excited हूँ आप सभी को योग सिखाने के लिए आप अभी मेरी वेबसाइट विजिट करें और इस WhatsApp नमबर पर एक WhatsApp भी कर सकते हैं तो देखा आपने कितने आसान थे ना ये सारे योगा अभ्यास और साथी जो मैंने टिप्स बताई है आप उसको भी जरूर ध्यान में रखिएगा योगा अभ्यास के साथ इन टिप्स को भी अपलाई कीजिए देखी कुछी दिनों में कैसे कॉंस्टिपेशन की समस्या चू मंतर होती है लेकिन आपको इन अभ्यासों को निरंतर करना है ये नहीं कि एक दिन किया दो दिन किया और फिर छोड़ दिया आपको खुद भी करना है और अपने दोस्तों और रिश्दारों को भी खुब मोटिवेट करना है कि वो योग का अभ्यास करें अगर आपको लगता है कि ये वीडियो से आपको कोई फाइदा मिला है चुकि आप अंतक देख रहे हैं तो जरूर इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्दारों को खुब फॉरवर्ड कीजेगा ताकि उनको भी स्वास्त लाब मिले अगर आप चाहते हैं आपके सजिस्ट किये हुए किसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊं इन फ्यूचर तो मुझे जल्दी से नीचे कमेंट करके बताईए कि अगली आने वाली वीडियो जो है कौन से टॉपिक पर होनी चाहिए मुझे बहुत खुशी होगी आपके बताई हुए टॉपिक पर वीडियो बनाके अपना खूब खयाल रखिए नेक्स वीडियो में बहुत ही जल्दी मिलूंगी नमस्ते करना खूब ओब नेक्स जल्दी मुझे टॉब झाली नेक्स